17 नवंबर 1915 सभ्य मानवता का काला दिन। यह कहानी है वर्तमान युग के अभिमन्यु की, जिसने द्वापर और त्रेता युग के आदर्शों को भी पीछे छोड़ दिया। गौरव गाथा की स्वतंत्रता पुकारती की इस कड़ी में हम यह कहने को बाध्य हो जाते हैं कि 19वीं सदी के अंत और 20वीं सदी के प्रारंभ में वास्तव में भारत का पुनर्जागरण हो चुका था और एक से एक ऐसी हस्तियाँ हमारे सामने आई थीं जो हमें सतयुग की याद दिलाती थीं। लुधियाना ज़िले के सराभा गाँव में 24 मई 1896 को जन्मे करतार सिंह ने अपने पिता का साया जल्दी ही खो दिया तथा अपनी प्रारंभिक शिक्षा गाँव में, लुधियाना में तथा उड़ीसा में प्राप्त करने के उपरांत उनके बाबा ने उन्हें रसायन शास्त्र की पढ़ाई के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ़ बर्कले भेजा। परंतु देश से हज़ारों मील दूर जाकर उन्हें यह आभास हुआ कि उनके देश परतंत्र होने के कारण जो अपमान भारतीयों को सहना पड़ रहा है, वह सहने योग्य नहीं है। और वहाँ पर जाकर उनके मन में स्वतंत्रता और क्रांति के बीज ने अंकुरण लिया। आ, इस दिन को हम काला दिन इसलिए मानते हैं कि जघन्य अपराधी घोषित किया गया एक ऐसा बालक जिसने आईपीसी के किसी भी धारा के तहत कोई क्राइम नहीं किया, न 300, न 301, न 302, किसी में उसको क्रिमिनल नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन फिर भी उसको सबसे जघन्य अपराधी माना गया और सोलह, पहले 16 नवंबर की तिथि निर्धारित हुई फांसी पर चढ़ाने की, परंतु जब बहुत ज्यादा जनाक्रोश देखा गया तो लॉर्ड हार्डिंग स्वयं लुधियाना लाहौर गए और उन्होंने एक दिन पूरा ट्रायल पोस्टपोन कर दिया और जो 24 गदर के अपराधियों को फांसी पर चढ़ाने के आदेश थे उनको बदलकर 17 अपराधियों की सजा को फांसी से उन्होंने बदलकर उम्र कैद में परिवर्तित कर दिया और मात्र सात अपराधियों को फांसी के फंदे पर चढ़ाया गया, जिसमें प्रमुख थे Kartar Singh Sarabha.
मुझे बड़ा आश्चर्य होता है और मुझे यही लगता है कि रिडार्ड क्रिपलिंग की यह लिखने का साहस वो कैसे बटोर पाए जिसको कि वो वाइट मैन्स बर्डन कहते हैं। ये वही वाइट मैन थे जिन्होंने जो बात करते हैं बाहर जुवेनाइल जस्टिस की और जो कृत्य किसी बालक ने पंद्रह से सत्रह वर्ष की आयु में किए, उसके लिए उसको सजा देते हैं जघन्य अपराधी की, यानी फांसी की। तो चलिए हम लोग रिडार्ड क्रिपलिंग की वो कविता भी एक बार फिर से याद कर लेते हैं। Take up the white man's burden, send forth the best ye breed, go bind your sons to exile, to serve your captives' need, to wait in heavy harness on fluttered folk and wild, your new caught sullen people, half devil and half child. आ, यही अंग्रेज जो कि हमें आधा शैतान और आधा बच्चा कहते थे, तो इन्हें शर्म नहीं आई यह कहते हुए कि यह सभ्यता की पताका लेकर आगे बढ़ रहे हैं। अरे और एक जुवेनाइल डिलिंक्वेंट को फांसी के ऊपर चढ़ा रहे हैं। तो हम यही देखते हैं कि जनाक्रोश भारत में पनपा और वो धीरे-धीरे बढ़ता गया। लेकिन जो गदर पार्टी की हम बात करते हैं तो हमको ये भी आश्चर्य होता है कि जो गदर, जो पंजाब 1857 हमारे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के समय तक बिल्कुल शांत था, अचानक उसमें क्रांति का अंकुरण ऐसे क्यों पनप गया जिसने एक अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप धारण कर लिया। तो इसको, इस पर जब हम देखते हैं तो हमें यही लगता है कि हम वहाँ की आर्थिक स्थिति को देखें, और मैंने नेहरू की डिस्कवरी ऑफ इंडिया को रेफर किया और उसमें देखा कि उन्होंने ये कहा है कि प्रथम स्वतंत्रता के संग्राम के समय तक पंजाब शांत था, क्योंकि जो ब्रिटिश साम्राज्य आया था वह मुख्यतः समुद्री मार्ग से आया था, इसलिए उनका पहला टारगेट वे शहर हो गए जो बंदरगाहों के पास थे। इसीलिए सबसे पहले क्रांति की ज्वाला जो भड़की वो बंगाल में भड़की, जहां सबसे पहले अंग्रेज पहुंचे। और इस क्रांति की ज्वाला भड़कने का कारण यह था कि सारी की सारी आर्थिक व्यवस्था अंग्रेजों ने अपने हाथ में कर ली। अंग्रेज जब आए थे तो वे केवल एक व्यापारी बनकर आए थे और बहुत अनुनय विनय के साथ उन्हें बंगाल में रहने का स्थान दिया गया था।
परंतु शीघ्र ही यह व्यापारी हमारे ऊपर शासक बन गए और व्यापार का पूरा पलड़ा इन्होंने अपनी ओर मोड़ लिया। एटीन हंड्रेड के प्रारंभ तक हमारी जो जनसंख्या थी भारत की, जो कार्य जो कार्य करने में निपुण थी, उनमें से 45 प्रतिशत लोग हमारे उद्योग क्षेत्र से जुड़े हुए थे और केवल 55 प्रतिशत थे जो कि खेती बाड़ी में लगे थे। परंतु धीरे धीरे 1750-60 के लगभग यूरोप में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ और यूरोप फिनिश गुड्स बनाने लगा। तो हमारे यहाँ से जो कपड़ा, कांच, पीतल और तांबे के बर्तन, कल पुर्जे, अखबार, इन इन चीज़ों का निर्यात हुआ करता था। यहाँ तक कि हम जहाज़, शिप भी बनाते थे, उसका भी निर्यात होता था। इन सभी निर्यात के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया और हम लोग अब निर्यात मात्र अपने खनिज पदार्थ या रॉ मटेरियल का कर सकते थे और बाकी सारे फिनिश प्रोडक्ट्स हमें यूरोपीय मार्केट से वापस खरीदने पड़ते थे। तो जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स थे वो हमारे यहाँ यूरोप से अंदर आने लगे। जब और अच्छा, यूरोप के अंदर यूरोपीय पार्लियामेंट के ऊपर जो वहाँ के उद्योगपति थे वे काफ़ी हावी थे, तो उन्हीं की लॉबी ने ऐसे ऐसे कानून बनवाए कि किसी भी राष्ट्र जो कि ब्रिटिश सल्तनत के अधीन थे वहाँ से फिनिश प्रोडक्ट निर्यात न किया जा सके और वहाँ से फिनिश प्रोडक्ट केवल आयातित ही किया जा सके। और साथ ही साथ ऐसे ऐसे कानून और पारित कर दिए गए कि जो हमारा तैयार माल है वह एक प्रांत से दूसरे प्रांत भी न ले जाया जा सके। इससे ये विडंबना हुई कि हमारा जो उद्योग था, हमारा छोटा-छोटा, हमारी कॉटेज इंडस्ट्रीज थी, हमारा बड़ा उद्योग था, यह पूरी तरह से समाप्त होने लगा। और उन 1930 की जो आंकड़े लिए गए जनसंख्या के, उसमें यही देखा गया कि हमारी जो औद्योगिक जनसंख्या 45 प्रतिशत थी वह घटकर मात्र 25 प्रतिशत हो गई और हमारी जो खेती बारी करने वाली जो एग्रीकल्चरल पॉपुलेशन थी वह 55 प्रतिशत से बढ़कर 75 प्रतिशत हो गई। भारत में जनसंख्या की समस्या वैसे ही थी, पहले से ही थी, अतः जितनी हमारी जो खेती योग्य भूमि थी उस पर भी अतिरिक्त बोझ पड़ने लगा और इस बोझ ने जन्म दिया महामारी को, भूखमरी को। धीरे धीरे हमारी शिक्षा व्यवस्था भी अंग्रेजों ने समाप्त करनी शुरू की कर दी, तो हम अज्ञान हो गए और अंग्रेजों के शब्द में असभ्य हो गए। और इसी महामारी के साथ साथ फिर शुरू हुआ पलायन। आ, हम ये देखते हैं कि 1839 तक पंजाब महाराजा रणजीत सिंह का राज्य था। तो बंगाल में तो बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा में तो बुरी तरह से सूखा पड़ रहा था, भुखमरी फैल रही थी, प्लेग फैल रहा था और वहाँ की इंडस्ट्री समाप्त हो चुकी थी, इसलिए वहाँ पर गरीबी सबसे पहले आई। लेकिन पंजाब जो कि महाराजा रणजीत सिंह की रियासत थी, 1839 तक पंजाब का ध्वज अफगानिस्तान के ऊपर भी फहराता था और हम कांधार तक हमारी रियासत थी, कश्मीर वगैरह सब रणजीत सिंह की रियासत का हिस्सा थे और उसमें व्यापार बहुत अच्छी तरह से पनप रहा था। आ, क्योंकि हम समुद्री मार्ग से वहाँ पर आयात निर्यात नहीं कर रहे थे, इसलिए सड़क मार्ग से कर रहे थे, इसलिए बंगाल में कठिनाई आने के लगभग 200 वर्षों बाद पंजाब ने यह आर्थिक विषमता झेली, जबकि सेकंड सिख वॉर के बाद पंजाब के जो सड़क मार्ग थे वह बंद कर दिए गए, रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई और वो पूरा इलाका भी अंग्रेजों के अंदर आ गया, उनके शासन व्यवस्था का अंग बन गया। तो उनके शासन व्यवस्था का अंग बनते ही पंजाब के उद्योग समाप्त होने लगे। हम 1850, 1860 के लाहौर की जब बात करते हैं तो लाहौर पेरिस या लंदन किसी भी विश्व के अन्य शहर से कम नहीं था, उसमें उतनी ही इमारतें थीं, उसी तरह का उसका वैभव था। लेकिन यह लाहौर भी गरीबी की चपेट में आने लगा और यह एक ओर से प्रकृति ने सूखा दिया हमें और दूसरी और महामारी हमारे पास आई और दूसरी ओर से ब्रिटिश ब्रिटेनिया सल्तनत तरह तरह के ऐसे कानून पारित करने लगी जिससे कि हमारी खेती भी समाप्त हो जाए और सारी जमीन सेठ साहूकारों के हाथ में या ब्रितानिया सल्तनत के हाथ में चली जाए। तो इस तरह से पास पारित होने वाले कानूनों में 1887 का पंजाब टेनेंसी एक्ट है, 1893 गवर्नमेंट टेनेंट्स एक्ट पंजाब है, 1900 पंजाब एलियनेशन एक्ट है तथा 1906 को कॉलोनाइजेशन बिल पारित हुआ, जो एक तरह से डलहौजी की डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स जैसा ही था कि लावारिस अगर कोई व्यक्ति है जिसके बेटा नहीं है तो उसकी जमीन सीधे सरकार के हाथ में चली जाती है। तो इस तरह के ड्रेकोनियन जब कानून बनने लगे तो सरदार एक बहुत ही मेहनती और एग्रेसिव कौम थी, उसने एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ दुनिया के अन्य कोनों में ढूंढनी शुरू कर दी और Malaya, Fiji, North America, Canada, Hong Kong, Singapore सभी में सरदार लोग जाने लगे काम करने के लिए। अमेरिका तथा कनाडा इनमें खास थे, नॉर्थ अमेरिका और कनाडा, क्योंकि वहाँ पर बहुत जंगल थे जिनको काटना ज़रूरी था, वहाँ रेलवे लाइनें बिछ रही थीं तथा वहाँ लोग संभ्रांत थे, उन देशों के पास काफ़ी भूमि थी, उन्नत कृषि थी, इसलिए वहाँ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ सबसे ज़्यादा थी। लेकिन वहाँ के जो लोकल कार्यकर्ता या लोकल वर्कर्स थे, उन्होंने देखा कि सिख कार्यकर्ता उनसे कहीं ज़्यादा मेहनती और कर्मठ हैं, इसलिए वे समझ गए कि अगर सरदार यहाँ पर आने लगे तो उनका सारा का सारा कार्य, उनका सारा का सारा जो इंटरेस्ट का क्षेत्र है वो सरदारों के हाथ में चला जाएगा। इसलिए अक्सर सरदारों और लोकल पॉपुलेशन के बीच में झगड़े होने लगे। और जब यह झगड़े होते थे तब जो अंग्रेज मालिक थे वो सदैव लोकल पॉपुलेशन का साथ देते थे और भारतीयों को दबाते थे। इसका एक प्रमुख कारण यही था कि अंग्रेज यह नहीं चाहते थे कि भारतीय समूह कहीं पर भी ताकतवर हों, क्योंकि वह जानते थे कि भारत के ऊपर उनका साम्राज्य तभी तक चल सकता है जब तक भारतीय अपनी ताकत को पहचानेगा नहीं। जिस क्षण वह अपनी ताकत को पहचान लेगा उस दिन विद्रोह होना स्वाभाविक था। इससे एक अच्छी बात यह हुई कि जब यह अत्याचार होने लगे तो भारतीय और ख़ास तौर से पंजाब के भारतीयों ने यह जान लिया कि अब हमें अपने समूहों को संगठित करना आवश्यक है। इसलिए पंडित कांशीराम जी के डेरे पर सेंट जॉन में सबसे पहली एक Hindustan association of Pacific coast बनी, जहां पर वहां आसपास के सभी भारतीय सप्ताह में एक दिन आते थे और चर्चा करते थे। 1908 में कनाडा में बढ़ती हुई सिख आबादी ने वैंकूवर में गुरुद्वारा बनवाया तथा खालसा दीवान सोसाइटी ने पंजाबों, पंजाबियों के हित को देखना शुरू किया। उसके बाद विक्टोरिया तथा ऑक्सफोर्ड में गुरुद्वारे बने और धीरे-धीरे सिख सारे के सारे एकजुट होने लगे। इनको देखते ही सरकार वहाँ की सावधान हो गई और नाइन्थ मई 1910 में कनाडा सरकार ने एक अध्यादेश जारी की, जारी किया जिसके अनुसार किसी भी नए भारतीय की कनाडा के अंदर एंट्री बैन कर दी गई। आ, 1911 में जब लाला हरदयाल अमेरिका पहुँचे तो उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ यह देखकर कि वहाँ का मजदूर भी स्वतंत्रता के लिए उतना ही उत्साहित है जितना वहाँ का प्रबुद्ध वर्ग है। तो उन सब लोग, सब भारतीयों का उत्साह देखकर उन्होंने एक, उन्होंने और भाई परमानंद और कई अन्य साथी थे जिन्होंने मिलकर एक पहली बैठक बुलाई और इस पहली बैठक में ही दस हजार डॉलर का डोनेशन भारतीयों ने एकत्रित कर लिया और इन्होंने फिर हरदयाल और भाई परमानंद ने यह सोचा कि अब हमें एक विधिवत कुछ कार्यवाही प्रारंभ कर देनी है। तो उन्होंने गदर पार्टी की शुरुआत की जो 436 हिल स्ट्रीट सैन फ्रांसिस्को में प्रारंभ हुई और इन्होंने अपने कार्यालय को नाम दिया जुगांतर आश्रम का। और इसी के साथ साथ इन लोगों ने गदर नामक एक अखबार भी निकालना शुरू कर दिया। एक नवंबर 1913 में सबसे पहले यह अखबार उर्दू में प्रकाशित हुआ और इसी अखबार को उर्दू से पंजाबी में ट्रांसलेट करने का सबसे पहला कार्य किया सत्रह वर्ष की आयु के एक छोटे से बच्चे ने, जिसका नाम था Kartar Singh Sarabha. यह बर्कले यूनिवर्सिटी में जैसा हम लोग बता चुके हैं आया तो था केमिस्ट्री पढ़ने, लेकिन यहाँ की जो एटमॉस्फेयर था और वहाँ एक नालंदा ग्रुप करके था, उसने इसके अंदर स्वतंत्रता के बीज बो दिए और ये फिर आकर पूरी तरह से लाला हरदयाल के साथ लग गए और गदर का साहित्य पब्लिश करना शुरू कर दिया। यह गदर अखबार को साइक्लोस्टाइल करके उसकी प्रतियां भी निकालते थे, उसके लिए कविताएं भी लिखते थे और उसके लिए साथ ही साथ लेख भी लिखा करते थे। गदर में एक और एक स्लोगन दिया गया, लिखा रहता था भारत माता की जय और वंदे मातरम, और दूसरी तरफ लिखा रहता था सत श्री अकाल। तो ये दोनों ही जो स्लोगन्स हैं, सत श्री अकाल और वंदे मातरम, यह गदर पार्टी के दिए हुए स्लोगन्स हैं। आ, इसमें सबसे पहला आर्टिकल होता था अंग्रेजी राज द कच्चा चिट्ठा, कि उसमें जो वास्तविक अंग्रेजी सत्ता जो भी अन्याय कर रही थी उनके विषय में पूरी जानकारी रहती थी और फिर देश प्रेम के अलग-अलग तरह के गीत इत्यादि रहा करती थी। आ, इसी बीच प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, और 4 अगस्त 1914 को ब्रिटेन ने जर्मनी के साथ युद्ध का ऐलान कर दिया। ब्रिटेन के युद्ध के ऐलान करने की देर थी, भारतीयों ने सोचा कि यह सबसे उपयुक्त समय है, ब्रिटेन वर्ल्ड वॉर में बिजी है, हम लोग इस समय सत्ता को उखाड़कर आसानी से फेंक सकते हैं। अतः सर, सराभा ने 5 अगस्त को 1914 को जो अखबार निकला उसमें एक विज्ञापन दिया जिसमें था ऐलान जंग, युद्ध के लिए सैनिकों की नियुक्ति आवश्यक है। और इन सैनिकों के विषय में उन्होंने लिखा कि सैनिकों का वेतन होगा मृत्यु, उनका इनाम होगा शहादत, उनकी पेंशन होगी राष्ट्र की स्वतंत्रता और स्थान होगा युद्ध भूमि भारत। भारत जाओ, कोने कोने में क्रांति के बीज बो और स्वतंत्रता का बिगुल बजाओ, यह इस विज्ञापन का उद्देश्य था। लेकिन आश्चर्य की बात है कि उस विज्ञापन के बाद छात्र, मजदूर, बुद्धिजीवी सब लोगों का एक तांता लग गया कि हम भी इस धर्म युद्ध का अंग बनना चाहते हैं। और हमारे जो गुरुद्वारे वहां पर बने हुए थे सभी गुरुद्वारे भरने लगे। तो ये हुआ कि अब इतने लोग आ गए हैं, अब ये भारत पहुंचे कैसे? तो सबसे पहले ये निर्णय लिया गया कि कामागाटा मारू एक जापानी जहाज है जिससे नेता लोग भारत जाएंगे, लेकिन और उनकी तैयारी शुरू हो गई। लेकिन इसी बीच ब्रिटिश हुकूमत को यह सूचना मिल गई और 29 अगस्त 1914 में सरकार ने एक ऑर्डिनेंस पारित कर दिया जिसके तहत अवांछित व्यक्तियों के भारत में प्रवेश पर पूरा प्रतिबंध लगा दिया गया। 5 सितंबर 1914 को दूसरा अध्यादेश पारित हुआ जिसके अनुसार प्रवासियों के भारत के अंदर आगमन पर प्रतिबंध लगा दिया गया। आ, नेता और वरिष्ठ जो कार्यकर्ता थे गदर के, वह तो कामागाटा मारू से चले, परंतु जो ये कुछ जूनियर वर्कर्स थे, ये लोग एक एसएस सालमेन करके जहाज था उससे रवाना हुए और फिर छोटी-छोटी नावों से इधर से उधर होते हुए कोलंबो के रास्ते हिंदुस्तान के अंदर इन्होंने प्रवेश कर लिया। इनके प्रवेश के साथ ही साथ बाकी बड़े-बड़े नेता सब गिरफ्तार हो गए। अब इन बच्चों के लिए यह प्रश्न हुआ कि नेता तो सब गिरफ्तार हो गए, अब हमारी गतिविधियों को नेतृत्व देने वाला कौन है? तो आ, पिंगले तथा करतार सिंह बनारस गए और वहाँ इन्होंने रास बिहारी बोस से आग्रह किया कि जो कि बड़े क्रांतिकारी थे और बंगाल के क्रांति में उनका काफ़ी नाम पहले से ही आ गया था। उन्होंने रास बिहारी बोस से कहा कि आप आकर हमें नेतृत्व प्रदान करें और इसके लिए रास बिहारी तैयार हो गए। अब ये लोग पहुँचे पंजाब और वहाँ से क्रांति का बिगुल इन लोगों ने ये निर्णय लिया था कि क्रांति का बिगुल इस बार पंजाब से बजाया जाएगा। लेकिन पंजाब की जनता ने इन्हें वैसा सपोर्ट नहीं दिया जिसकी इन्हें आशा थी। आ, बल्कि ये हुआ कि बहुत से गदर के कार्यकर्ताओं को जनता ने खुद पुलिस के हवाले कर दिया। यह स्थिति देखकर इन लोगों को काफी निराशा हुई और Kartar Singh Sarabha ने फिर स्कूलों को टारगेट किया और सबसे पहले इस्लामिया हाई स्कूल के बच्चे आ, इनसे करतार सिंह से प्रभावित हुए और उन्होंने इनका साथ देना शुरू कर, कर दिया। और इन्हीं बच्चों की सहायता से करतार ने गदर का लिटरेचर दूर दराज गांवों में भेजना प्रारंभ कर दिया और फिर अलग-अलग छावनियों में जाना प्रारंभ किया। जो सेना की छावनियां थी वहां जाकर इन्होंने देखा कि सैनिक काफी हद तक असंतुष्ट हैं और वो लोग तैयार हैं कि हम राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए गदर करने के लिए या क्रांति करने के लिए तैयार हैं। तो फिर यही निर्णय लिया गया कि जो गदर की का बिगुल अब छावनियों से बजाया जाएगा और 21 फरवरी 1915 दिन निर्धारित कर लिया गया जब 128 पायनियर रेजिमेंट मेरठ तथा 12 बटालियन मेरठ भाई फूला सिंह एवं भाई ईशर सिंह के नेतृत्व में बगावत करेगी तथा मेरठ से को अपने नियंत्रण में लेने के बाद विष्णु गणेश पिंगले के साथ उनके नेतृत्व में ये लोग दिल्ली पहुंचेंगे। Kartar Singh Sarabha फिरोजपुर रेजिमेंट के साथ दिल्ली की ओर बढ़ेंगे और धीरे-धीरे अन्य बटालियन भी बगावत करेंगी और सब साथ-साथ मिलकर दिल्ली पहुंचेंगे और वहां दिल्ली में स्वतंत्रता का ऐलान कर देंगे। परंतु 19 फरवरी 1915 में को गदर पार्टी के ही एक मुखबिर किरपाल सिंह ने पुलिस को यह सूचना दे दी तथा इन छावनियों के में जो भारतीय सैनिक थे उन सबके हथियार छीन लिए गए और कई गदर क्रांतिकारी जो थे इधर-उधर जो छुपे हुए थे उन सबको गिरफ्तार कर लिया गया।
करतार सिंह, हरनाम सिंह टुंडीलात, जगत सिंह को यह आदेश मिला कि वह अफगानिस्तान की तरफ चले जाएं। ये लोग अफगानिस्तान की तरफ कूच तो कर गए और काफ़ी आगे बढ़ भी गए, परंतु फिर इन्हें इनकी अंतरात्मा झकझोरने लगी कि हमारे कुछ साथी तो वहाँ गिरफ्तार हैं, हम अपने गिरफ्तार साथियों को छोड़कर कैसे भाग सकते हैं। तो यह लोग वहाँ से वापस लौटे और वापस लौटते समय इन्होंने कोशिश की कि जो एक पाँच चा चक नंबर फाइव में इनके जो कुछ साथी रखे गए थे, इन सरगोधा में इनको ये लोग छुड़ाएं। लेकिन फिर एक मुखबिर ने खबर दे दी और 2 मार्च 1915 को करतार सिंह, जगत सिंह तथा हरनाम सिंह तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया। 23 मार्च 15 को विष्णु गणेश पिंगले की भी गिरफ्तारी हो गई और और गिरफ्तारियां भी इधर उधर से हो रही थीं। तो पंजाब के गवर्नर थे ओ ड्वायर, ये डायर नहीं थे, ओ ड्वायर दूसरे थे। इन्होंने आ, सरकार से यह कहा कि डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1915 के तहत ये प्रथम लाहौर कॉन्स्पिरेसी के लिए एक विशेष ट्राइब्यूनल का गठन किया जाए, क्योंकि यह इतनी बड़ी बगावत है कि अगर यह प्रारंभ में ही नहीं कुचली जाती, जिसमें उन्होंने शब्द का प्रयोग किया कि if it is not nipped in the bud it will take an ugly turn. तो इस बगावत को रोकने के लिए एक विशेष ट्राइब्यूनल का गठन किया जाए और 26 अप्रैल 1915 को ए ए इरविन की अध्यक्षता में आ, इसकी कार्यवाही प्रारंभ हुई और लाहौर सेंट्रल जेल के अंदर ही यह सुनवाई हुई। और इनके विरुद्ध जो एक क्राइम था या अपराध था वो यही था कि waging war against the crown, यानी ब्रिटिश सल्तनत से युद्ध करना। इन्होंने किसी का भी मर्डर नहीं किया था, कोई भी ऐसा जघन्य अपराध नहीं था, लेकिन फिर भी क्योंकि यह युद्ध इन्होंने छेड़ा था इसलिए पंद्रह सितंबर 1915 को यह निर्णय लिया गया कि इनमें से 24 अभियुक्तों को फांसी की सजा दी जाएगी। आ, इनका जो गदर पार्टी वाले क्रांतिकारी थे, इनका जो खास गाना ये लोग गाया करते थे वह था, हमारा हिंद भी फूले फलेगा एक दिन, लेकिन मिलेंगे खाक में लाखों हमारे गुलबदन पहले। हमें दुख भोगना है लेकिन हमारी नस्ल सुख पाए, ये दिल में ठान लो अपने, ए हिंदी माद जन पहले। तो ये ऐसे क्रांतिकारी थे जिनकी बारे में एक अन्य क्रांतिकारी गुलाब सिंह ने अपनी book under the shadow of the gallows में लिखा है कि इन्हें न मृत्यु का डर था और न ही जीवन से प्यार था। यह तो अपनी गर्दन स्वयं लिए तैयार थे कि इसको ले लो और इसके मूल्य में हमें आज़ादी दे दो, इसके बदले में हमें आज़ादी दे दो। और फिर एक ब्रिटिश सल्तनत ने भी पूरी एक गदर ऑफेंसेस की डायरेक्टरी 1939 में बनाई, जिसमें हमें गदर के अधिकांश अभियुक्तों के नाम और क्या हुआ था, कैसे हुआ था, इस सब विषय में पता चलता है। जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि 24 अभियुक्तों को फांसी की सजा, इससे एक अजीब सा जनाक्रोश पैदा हुआ और चारों तरफ दंगे प्रारंभ हो गए और हमारी नेशनल तथा इंटरनेशनल प्रेस दोनों में इसका बहुत नेगेटिव या नकारात्मक टिप्पणियां आने लगी। इतनी नकारात्मकता देखकर लॉर्ड हार्डिंग डर गए। 16 नवंबर का दिन निर्धारित हुआ था इन लोगों को फांसी देने का, चौबीस अभियुक्तों को, लेकिन और इनकी सारी तैयारी पूरी कर ली गई थी, इनको इनके रिश्तेदारों से मिला दिया गया था, इनकी आखिरी इच्छा पूछ ली गई थी। लेकिन 15 नवंबर की रात में हार्डिंग स्वयं लाहौर जेल पहुंचे और इन्होंने पूरी कार्यवाही स्थगित कर दी और 16 को इन्होंने पुनर्विचार करना शुरू किया और सभी अभियुक्तों से कहा गया कि वह माफीनामा भरें। कुछ अभियुक्तों ने माफीनामा भरा, कुछ के अपराधों को अन्य तरह से देखा गया और 17 अभियुक्तों की फांसी को बदलकर इनको उम्र कैद दे दी गई। परंतु सात अभियुक्त ऐसे थे जिन्होंने किसी भी प्रकार का माफीनामा भरने से इनकार कर दिया और इनमें सबसे प्रमुख थे Kartar Singh Sarabha, जिनकी आयु मात्र 19 वर्ष थी, लेकिन इन्होंने यही कहा कि जब हमने कोई गलती करी ही नहीं है तो हम माफी किस बात की मांगे, और हम तो बहुत सहर्ष अपनी गर्दन भारत माता को देने के लिए तैयार हैं, हमें आप जल्दी फांसी लगाइए। अतः सत्रह नवंबर की प्रातः वह काला दिन है जिसमें मानवता ने अपने मुख पर कलंक पोत ली और इन सात अभियुक्तों को फांसी की सजा दे दी गई। इनमें करतार सिंह के अलावा जो अन्य अभियुक्त थे वे थे विष्णु गणेश पिंगले, जगत सिंह सूर सिंह, हरनाम सिंह सियालकोटी, बख्शी सिंह गिलोवली, सूर्यन सिंह सन ऑफ गुरु सिंह और सूर्यन सिंह सन ऑफ ईशर सिंह। आ, कई इतिहासकारों का यह कहना है कि गदर क्रांति पूरी तरह से बेकार हो गई और सभी की जो शहादत थी उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, परंतु वास्तव में यहीं से अंकुरण हुआ एक नए विद्रोह का। और सरदार शहीद आजम सरदार Bhagat Singh अपनी सभा की शुरुआत ही करते थे Kartar Singh Sarabha के चित्र पर माल्यार्पण करके। धन्यवाद।